कुरूना काल में दो महिने तक रोजगार बंद कर घर बैठे लोगों के बिजली बिल माफ करने को लेकर अजमेर में आम आदमी पाथी ने कलेक्टरेट तक पैदल रैली निकाली और मुखे मंत्री के नाम कलेक्टर को ग्यापन सौपा आम आदमी पाथी ने अप्रेल से जून महिने के बिजली बिल माफ करने के साथ ही दिली सरकार की तर्स पर 200 यूनिट तक बिजली मुफ्त देने की मांग की है कोरोना काल में लोगों के पास रुजगार नहीं है और सरकार है कि एसी कमरों में चैन से बैठी हुई है ना तो कोविट प्रबंधन था सरकार का आम आदमी तब भी मर रहा था अभी कोई भी रोजगार का साधन नहीं है पैसे नहीं है लोगों के पास और बिजली के बिल उन लोग को या तो एवरिज ले करके या फिर अब वापस से उनको देख करके उनको बिजली के बिल दिये जा रहे हैं तो एप्रिल में जून कि बिजली के बिल माफ किये जाए, साथ ही हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि राजिस्थान जो है, वो बिजली उत्पादन में अग्रणी प्रदेश है, दो रुपे सतर पैसे पर युनिट, ये जो ब्यावर की कमपनी है श्री सिमेंट, ये बेचत हुए है राजिस्थान सरकार को दो रुपे सकता है